Startup registered units के लिए Haryana में फाइनेंशियल incentives फ्रेम किए गए हैं, जो कि Haryana State Startup Policy 2022 के तहत नोटिफाइड हुए हैं। अभी रिसेंटली Haryana गवर्नमेंट के जो Department of Industry and Commerce ने 23 जुलाई 2024 को काफ़ी सारे incentives startup registered unit के लिए नोटिफाइड किए हैं। उसी सीरीज़ में एक जो इम्पोर्टेंट incentives है, जो कि SGST का Refund, यानी आप स्टेट गवर्नमेंट को जो जीएसटी पे करते हैं उसके Refund का भी प्रोविजंस startup रजिस्टर्ड यूनिट्स के लिए लाया गया है। पूरे Haryana में startup को बूस्टअप करने के लिए, startup इकोसिस्टम को ज़्यादा एक्सेलरेट करने के लिए, इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए और न्यू एंटरप्रेन्योरशिप लाइनअप हो, इसके लिए गवर्नमेंट startup जो रजिस्टर्ड यूनिट्स हैं उनको एक प्रोग्रेस और डेवलपमेंट ओरिएंटेड एनवायरनमेंट्स प्रोवाइड करवा रही है। तो उसी सीरीज़ में यदि आपका यूनिट startup में रजिस्टर्ड है या आपके पास कोई नया आइडियाज़ है जो आप डेवलपमेंट करना चाहते हैं बिजनेस के थ्रू, तो आप startup यूनिट्स के नाते जो ये बेनिफिट्स ले सकते हैं। तो अगर आप startup रजिस्टर्ड यूनिट्स हैं और आप कोई भी मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटी या सर्विस लाइन में अपना बिजनेस कर रहे हैं और उसके ऊपर आप जो है कस्टमर से जीएसटी चार्ज करते हैं, यानी आपको अपने सेल्स पर या जो आपकी सर्विस आइटम है उस पर जो जीएसटी आप चार्ज कर रहे हैं, जो कि आपको जीएसटी डिपार्टमेंट को पे करना होता है, तो आपके द्वारा पे किया गया नेट SGST का Haryana गवर्नमेंट Refund कर रही है। इस स्कीम में जो इम्पोर्टेंट आस्पेक्ट है वो यह है कि जो आपको Refund किया जाता है वो जो आपने नेट SGST पे किया है ड्यूरिंग द financial year, उसका 50% तक का Refund का प्रोविज़न है, वो भी नेक्स्ट सेवन ईयर के लिए, यानी सात साल तक being a startup registered units during the financial years जो आप Haryana गवर्नमेंट को SGST पे करते हैं after adjusting of all inputs available with you, उस पे किए गए SGST अमाउंट का 50% आपको रिफंड्स का प्रोविज़न है, जो कि maximum 100% ऑफ योर FCI तक का हो सकता है। FCI means fixed capital investment. जैसे ही आपने बिजनेस शुरू किया तो आपका जो Fixed Capital Investment होता है, जो कि आपने न्यू कंस्ट्रक्शंस में, यानी कोई आपने बिल्डिंग या सिविल वर्क लाइनअप किया, उसमें जो कंस्ट्रक्शंस कॉस्ट है प्लस जो आपने प्लांट एंड मशीनरी में इन्वेस्टमेंट किया है, उसमें इंक्लूडिंग जेनसेट है, इक्विपमेंट्स हैं, टूल्स हैं, जो भी मशीनरी कंपोनेंट है which are necessarily and functionally required to operate your business, produce your product और रेंडरिंग योर सर्विसेज।
यानी जो आपके प्रोडक्ट्स और सर्विसेज के लिए नेसेसरीली रिक्वायर्ड्स हैं, फंक्शनली रिक्वायर्ड्स हैं, ऐसी plant and machinery including genset, tools, equipment, वो सारा प्लांट एंड मशीनरी का पार्ट बनता है, उसकी cost plus being a startup यदि आपने कोई सॉफ्टवेयर में इन्वेस्टमेंट किया है, आईटी इंफ्रास्ट्रक्चर में आपने कोई टेक्नोलॉजी में इन्वेस्टमेंट किया है, तो वो भी इसका पार्ट है। यानी आपका जो टोटल Fixed Capital Investment होगा वो बिल्डिंग की कॉस्ट, प्लांट एंड मशीनरी की कॉस्ट और जो सॉफ्टवेयर और आईटी की कॉस्ट है, इन तीनों को मिला के जो इन्वेस्टमेंट आपने लाइन अप किया है उसके इक्वल अमाउंट तक का आप SGST का Refund अगले सात सालों में ले सकते हैं। इनडायरेक्टली अगर हम ये कहें कि मान लीजिए आपने बिल्डिंग में, प्लांट एंड मशीनरी में और सॉफ्टवेयर में एक करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट किया है, तो अगले सात साल तक आप एक करोड़ रुपए तक का SGST का Refund मैक्सिमम ले सकते हैं, जो कि एक financial year में जितना आपने पे किया उसका 50 परसेंट से ज़्यादा नहीं होगा। फॉर एग्जांपल्स, आपने ड्यूरिंग the financial year 10 लाख रुपए का Haryana गवर्नमेंट को SGST पे किया है, तो 10 लाख का 50 परसेंट यानी 5 लाख तक का आप Refund क्लेम कर सकते हैं। तो एक ऐसा जो प्रोविज़न है जिससे आपके business में कैश फ्लो बढ़ता है, आपका टर्नओवर बेस बढ़ता है और जो गवर्नमेंट को आपने SGST पे किया Haryana गवर्नमेंट को, उसका आपको रिफंड्स होता है। तो इसके लिए जो बेसिक एलिजिबिलिटीज़ है वो यह है कि आपका यूनिट startup में रजिस्टर्ड हो, जो कि DPIIT द्वारा रजिस्ट्रेशन दिया जाता है। इसके साथ साथ आपका Haryana गवर्नमेंट में भी बीइंग ए startup आपका यूनिट रजिस्टर्ड होना चाहिए। ये सेपरेट रजिस्ट्रेशन होता है जो सेंट्रल गवर्नमेंट से अलग है, तो आपके पास दोनों रजिस्ट्रेशन होने चाहिए। दूसरा, आपके पास Haryana का उद्यम मेमोरेंडम में भी रजिस्ट्रेशन होना चाहिए, जिसका हम HUM बोलते हैं। ये आपका इंपॉर्टेंट आस्पेक्ट है। तीसरा, जो भी business आप कर रहे हो, जिस जगह पे आप business कर रहे हो, उस पर अगर NOC या CLU applicable है वो आपके पास होना चाहिए और आपका business रिस्ट्रिक्टेड क्लास में फॉल आउट नहीं होना चाहिए। तो यदि आप ये एलिजिबिलिटीज़ फ्रेम करते हैं तो इस स्कीम में इस subsidy का लाभ ले सकते हैं। इसकी जो टाइम लाइन्स है वो within six month from the end of the financial years, यानी 31 मार्च 2024 को जैसे financial year एंड हुआ है तो इसके अगले छः महीने के अंदर अंदर आप Haryana गवर्नमेंट के जो startup पॉलिसीज़ के तहत इस incentives के लिए आवेदन कर सकते हैं। तो एक बहुत अच्छा इंसेंटिव startup यूनिट को बूस्टअप करने के लिए, तो आप यदि कोई भी startup registered business line up करना चाहते हैं, डेवलप करना चाहते हैं, एक्सपेंशन करना चाहते हैं, तो Haryana में startup रजिस्टर्ड यूनिट के लिए बहुत ही अच्छा ये incentives है। इस पे किसी भी प्रकार के कोई ब्लॉक का रिस्ट्रिक्शंस नहीं है।
जैसे कि Haryana को चार ब्लॉक में डिवाइड किया गया है ए बी सी डी। आपका यूनिट बीइंग ए startup पूरे Haryana में कहीं पर भी हो, आप बीइंग ए मैन्युफैक्चरर और सर्विस प्रोवाइडर के नाते अपनी सर्विसेज या प्रोडक्ट की सेलिंग कर रहे हैं और उसके ऊपर Haryana गवर्नमेंट को जो SGST आप पे करेंगे उसका 50% तक का Refund का प्रोविज़न सात साल तक। तो बहुत अच्छा incentives, यदि आप इस incentives में को अवेल करना चाहते हैं। इसके अलावा भी जो startup को अदर incentives हैं, जैसे कि सीड ग्रांट है, लीज रेंटल सब्सिडीज़ हैं, इंटरेस्ट सब्सिडीज़ हैं, या मार्केट डेवलपमेंट प्रमोशंस के प्रोग्राम्स हैं, उनके कुछ incentives लाइनअप हैं। और बीइंग ए MSME units भी Haryana गवर्नमेंट के काफ़ी incentives हैं। बीइंग ए startup यूनिट और बीइंग ए MSME units भी आपको काफ़ी incentives Haryana गवर्नमेंट के फ्रेमिंग किए गए हैं। तो यदि आप Haryana में किसी भी टाइप का business रन आउट कर रहे हैं या फ्रेम कर रहे हैं, प्लानिंग कर रहे हैं और उस पर subsidy प्लानिंग करना चाहते हैं, तो KIP के साथ जुड़कर आप इन सभी सब्सिडीज़ का लाभ ले सकते हैं। KIP के Business Community को ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा ताकि ऐसे Business Subsidy अपडेट्स आपको रेगुलर मिलते रहें। KIP के यूट्यूब चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि ऐसे वीडियोज़ रेगुलर आपको मिलते रहें। तो subsidy प्लानिंग के लिए, बेटर subsidy मैक्सिमाइजेशन के लिए KIP से ज़रूर कनेक्ट कीजिएगा। Welcome in KIPs. Thank you.